हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आप सभी का मेरी चैनल पर स्वागत हैं दोस्तों अभी बज़रे हैं सुबह किछ है और आज सुबह सुबह लगा ली है मैंने मशीन क्योंकि कपड़े खटे हो रहे थे दोने के लिए काफी सारे और रिदम चला गया है स्कूल तो उसका जो भी समानी फैला हुआ है वो सबसमगा के मेरा करी हैं क्योंकि रात की टैम वो यहीं बैट पर बैट के पढ़ाई करता है क्योंकि बाहर वाले कमरे में तो हम सब लोग सोते हैं तो पढ़ाई करता है तो लाइट जली रहती तो लाइ अज़स नहीं किया है और यहां पर ममी बैठी हूं ध्यान में तो अभी मैं लगा ले रही हूं जाड़ू पहले जाड़ू लगाऊंगी उसके बाद मैं लगाऊंगी पोच्छा बालकरी में यहां लगाने के बाद मैं आगी हूं बालकरी में से मेरे पांस निल्टर की और पदेया है ॉसके बाद मैं लगा ले रही हूं पोच्छा अब इंदर लाकर Hillary और अब मैं लगा रही हूं बालकनी में मैं रोज नहीं लगाती हूं तीसे दिन पहुचा लगाई लेती हूं लेकिन क्योंकि पेड़ों में पानी देने के बाद जो इसे एक्स्ट्रा पानी बाहर निकलता है तो मिट्टी थोड़ी बहुत बाहर निकल जाती है और फिर तो तो सब्जी मैंने चोंगती है और में डाल दूंगे हलका सा पानी और इसको प्लेट से ढख दूंगी और गयस सिम करके रख दूंगी तो अभी यहां पर इदेखे कि सब पीछे की साइड में सब कपड़े फैले हुए हैं और यहां मेंज पर इच्वर चोटे जो कपड़े यह सब भगवान ची की पुशाक है क्योंकि इसको बाहर तो फैला नहीं सकते क्योंकि उड़ने का डर रहता है तो इसके अंदर ही मेज फर जो है इसको मैं पहला देती हूँ और अब मैं नहां दोकर आ गई हूँ और कर ले रही हूँ अपनी सुबहे की फूजा प्रेंट्स अभी बज रहे हैं पौने 11 और अब मैं जा रही हूँ शॉप पर आज मुझे थोड़ा लेट हो गया जाने के लिए क्योंकि थोड़ा बीचे मुझे एक घंटे के लिए तुकान जाना पड़ा तो उसमें टाइम मेरा वेस्ट हो गया तो अभी पौने 11 होए है सब सफाई जाड़ो बच्छा वरतन का नास्तार का रसा भी हो गया है मेरी बचाबर नाश्ताकर नमा किए तो बंभी नहा रही है तो बंभी ते नहा कि आती थे मैं नास्ता कर लेटी हूँ तो शायद मैं मेरे साव दुकान नहीं जाएगी दुकान के लिए फिर उनको भी क तो फ्रेंस दुकान से आ गई हूं मैं घर और सुछ से पहले बालकनी में जो मैंने मसाले रखे थे सूपने के लिए वह उठा के रखते रही हूं अंदर क्योंकि दूप तो बहने बालकनी में दूप चली गई है और इसके बाद यह देखिए मैं आपको दिखा रही है एक और कर ले हों पियंट पहले इसको नीचे बेज कलर मैंने किया है वाइट और सब्सक्राइब अब कर रही हूं लाइट ब्लू क्लर और रखता हूं Initiate तो फ्रेंट्स अभी बज रहे हैं दो और मैंने डबे को पेंट करके रख दिया हैं और इसको सुखने में थोड़ी से पेंटिंग बनाऊंगी और जिससे की और सुंदर लगेगा उसके बाद मैं इसमें पौदा लगाऊंगी मुझे इसमें तुलसा का पौदा लगाना है क्योंकि मेरा जो एक तो तुलसा का पौदा है अच्छा बड़ा लेकिन दूसरे चोटी पौद में लाई थी तुलसा की वह छोटे से डबे में रखी हुए है तो उसकी जड़ जो है नीचे तक नहीं जा पाएगी ज्यादा तो इ तो फ्रेंड्स पर पॉट बनाने के बाद मैं चली गई थी शौप पर और वहां से अब मैं आई हो साड़े साथ पजे तो शाम का पूजा का समय भी हो गया है और सुर से पहले पूजा आरती कर लूँगी और उसके बाद चलते हैं किस दिन में खाना बनाने के लिए और तो लीजी मैंने प्याँ जो टमाटो दोनों को अच्छे से दोखे चौपर में चौप कर लिया है और आप मैं इसमें बारिक बारिक अधरक पिकाट के डालूंगी और यहां पर यह देखिए बाजी मेरी रैडी हो गई है अबल किया है तो मैंने इसको मैसर जे मैस कर लिया ह पहले में इसको मिक्सी में ही पीशती थी तो मिक्सी में किया है कि बिल्कु बारिक पिश जाती है और इसे अच्छी नहीं लगती है खाने में तो यह मैंने मैशर से मैश करी है तो उससी कहा है मोटी दरदरी सी रहेगी थोड़ी सी और वो खाने में भी अच्छी लगती है ऐसे और इसे असमे डाला बना अछा है। तो यहाँ पर यह बहजी मेरी रेडी हो गोई है और अब मैं दूसरी गैस पर बना रही हूँ सूजी का हलवा तो लेजे सूजी मेरी भून के तियार हो गई है और मैं बहने का जोगराम भी थोड़े दर पहले इसमें डाल के इस चे सबून दिये थे और उसके बाद चीनी डाली और उसको भी अच्छे से मिक्स कर दिया था और इसमें डाल दिया है पानी है बस इसमें अबाल भी आगया है बस जैसी गाड़ा हो जाता है तो मैं इसको उतार हो तूंगी तो हलवा पी रेड़ी हो गया है मेरा और यहां पर देखे पॉर्ट मेरा सूग गया था तो मैंने अब इसमें ब्लैक कलर से थोड़ा मैं इसको डॉट-डॉट करके डिजाइन सारे सब्सक्राइब तो इस वीडियो को मैं यहीं पर कर रही हूं और आपको मेरे वीडियो पसंद आया है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा तो दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में लगते के लिए बाई